आश्म के बहुत बहुत अभिनन्दन राम्नोमि के पराग पर और नव्रात्रा के आए शमापन पर अहुँ सब के सुबकामना अभिननन एदेश के और मिठलांचल के सम नाग्री के सुबकामना अभिननन मुक्रूप से हम मैं आया था यहां तीन दी बस ये किसान मेला का अंतर राष्टिय किसान मेला का आयूजन है बेनिपटी के बसे चानपुरा किसे विजान के अंदर कर एसके चौधरी इस पिशनल संस्थान के द्वारा उचलाया करता है उसमें संद्कुमार चौधी जी उसके अध्यक्षे यह सेमिनार था क्रिशी की समस्या के निदान के लिए काम किये गए काम और विश्व में क्रिशी के छेत्र में चुनोगी कि दुनिया भार के इसमें कोई आठ तस गेसों के बैचानिक लोग आये थे अच्छा चनला काप्षी संख्या में किसान भी भाग दिये और इस मिठलान्चर में क्रिशी विज्ञान केंद्र जालिब किसान इस मेला में आये थे और उनिके द्वारा लाया गया था और काफी लोग हैं वहां देखने से यह पता लगता है किस मिठलान्चर के अंदर अपने आपस्वता जीवकार के द्वारा या अन्य तरह के समून के द्वारा बना करके महिलाएं और नोजवान जो काम कर रहे हैं वह अद्भूत है और प्रसंशनिये है क्योंकि हम नव उसको दिखने जाते हैं आनव उनके बारे में हम तभी समाज को जानकारी देना चाहते हैं कि यहां भी कर रहे हैं ऐसे ऐसी महलाएं सब हैं वह अपने अपने तौर पर रुका के द्वारा बहुत ही उनको मैंने कई को मंच पर सम्मानित भी गिया उनको दूसरे सांस्कृति कार्ज करम की तीन राथ उसमें इस मिठलांचल के यह ही दरवंगा के मिठलांचल के दो गुरुप थे खंडेर बालों का एक स्रिष्टी हंडेशन का क्योटी के मादोपती के यह है में बैठ करने रात में उनका न कारिज करम को न दो खल्टा ते लुल्टा इसलिए धिने गया था कि हमारी यहां वी लोंका कार्शकरम ऐसा होता है मुलके कार्ज क्रम को देखने से उनकी पषुबार और उनमें जो छमता है उसको देखनेसे पुझे नगा कि इस मिट्टी के अंदर जो प्रतिभा है जो गता चमता है खार्ज दक्षता है दुरुभा के से हम जो उसको आगे परहाने में सक्षम नहीं है उनको दुनिया के सामने रखने में सक्षम नहीं है वेसे भारत सरकार के नेती है अजादी के अमरित महोस्त अफ्सर पर जो देश भान के अंदर जो लोग कला है लोग संस्कृती है लोग निर्ट है जो लोग जीवन है उसके उपर में हर जगा कार्ज करण चलाया जाया और राज्यों को एक निर्देश दिया जया करने का उस तरह भी सब को ध्यान देना चाहिए और ऐसे जो प्रतिभासाली लोग है उनको जितना संब्रफ हो सकते उनको हर तरह से आगे बढ़ने में सब को सयोग और मजद करना चाहिए जनता पाती का ये अस्थाप्ना समारोभ चल रहा है भारती जनता पाती का या लिश अलिशमा ब्रस लेट पार कर जेएं अब या जर्शनता पाती प्रभेश्च क courtesy सका मतलब है भारती जनता पाती अब ऑन्सने जमानी में आगी मिला तो इसलिए कार्जकरब भी हमारा वर्षा है कि जिधर जमानी चलती है उधर जमाना चलता है तर्वार के धारों पर चल करी दिहास नयात अपनता है भारतिय जन्तापाटी के सामने जब जमानी आई है तो भारतिय जन्तापाटी के सामने चुनोटियां भी बहुत है देश के अंदर गुलाम भारत से लेखे और आजाद भारत था आज था जो हिंदुस्तान के अंदर जितने आर्थिक, समाजिक, राजनेतिक, सेक्षिक, धार्मिक ये जितनी छेत्रों में जितनी विशंगतियां थी और अंतर द्वंद जितने पैदा किये गए थे भारतिय जन्तापाटी अब उसको समन करने में लगिये, दमन नहीं, समन किस तरह से इसको समरस किया जाए, तो ये जो विशंगतियां है और समाज के अंदर जो विक्रितियां है और जिसके कारण जो समाज के अंदर तनाव है, खिचाव है अलग-अलग तरीके से, इस तनाव को खिचाव को कितना धिला किया जाए, कम किया जाए, कि हम आपस में ख सप्रेडल 실팃 2015 में जो सक्ति का अपर्वैक्रते हैं उस सक्ति का संचे करके हम राश्तमिर्मान में उच्ति का उभियोक करें हैं इसलिए बादिका अभ्जुड गया है सबका साथ सबका दिसास दिकाश सबका विश्वास के सांट जा सबका प्रियास प्रियास का मतलब है कि हम जो जहां जहां है जहीं जिस शित्र में उह से वह हर अनागरीद अपने तोर पर जिसको अंगरेजी में कहते हैं इनिसेटिव लेदा पहल करना कि वह अपने तोर पर स्वयंग पहल करें कि हम अपने अपने विकार अपने लिए अपने परिवार के लिए अपने समाज के लिए अपने देश के लिए हम कौन सा काम करें जिससे की समगरता में विकास हो समगरता में है और इसपर देश के लोग कर भी रहे हैं से के लिगुव करन जबान वह नहाँ जो इस्टार्ट अपिक इंडिया दौरा आत्मिरभण भरत के दौरा स्वावलम्भी भरत के दौरा यह जो कार्ज करन्सम नोकिक तरह कर रहे हैं और उनके प्रतिभावन की पर्तिष्ठ विश्वास्तर पर होने लगी है। हाथुर्भाग है कि भारत के अंदर रहरत गूनंग अंदर ही कुछ लोग हैं जो अपने लोगों की प्रतिभावत पुजा करने में उनको सरम आती है और पाहर बाहर के नकली माल को भी वो असली सिद्ध करने में लगे रहते हैं भारत के अंदर एक विक्रित मानसिता वाले लोग अजादी के समय से रहे उनकी बात को हम छोड़ देते हैं नाकारात्म बातों को छोड़ देते हैं लेकिन समानी रुप से इस देश के लगभग 85-90 प्रतिशक लोग हैं जो सकारतमक भाव से इस देश को हर छेत्र में आगे बढ़ाने के लिए सूचने लगे हैं कुछ करने लगे हैं और उनको सरकार के द्वारा अन्यों को प्रकार से कुछ औसर भी मिलने दगा है अब उसमें सबका हमको स्वयोग देना था है घाते जंता पार्थी के द्वारा अने को तरह के कार्ज करब चलाए रिडा रहे हैं किसान का कम कपकर जिला किसान मुर्चा का बाबु बढ़ी के एक गाहों में था मुरहती गाह में कभी जिप आंदूरन नोस काओं में हम गयते सजोग से मुठको कहा था हम जयाए जे वहां कुरान साथी सबे मिले जे प्लूरी में एक पुरान साथी के घर पर होता नहीं उनके बच्चे लेगे वहीं खाना खाये खाना खाये तो किसान मुर्चा के द्वारा काम था किसानो कि अधायों के बीजिमें खाम करते हैं कि कार्ज करम बहुत है उन सारे कार्ज करमों की हम यहां व्याक्षा नहीं कर सकते नमबा समय इसमें लगेगा लेकिन लेकिन अगर अगर एसा मुझे अनुहब हुआ चो कि मैं अपार्टी का कोई पदाधिकारी नहीं हुए कि अनभबाटी का कोई मुझे पार्टी के पार्टी के तरफ सो कि जिम्मधारी है मैं तो ऐसे कि पार्टी के पार्टी के संगठन वे रहने के कारण अपने हिंदू संस्कृति मताविक मैं संध्यास असरम में विए पिर भी हमारे सनातन धर्में कहा गया है कि सन्यासी होने का मतलब यह नहीं है कि तुम बिलुकुल बिरत्त हो जाओ सन्यास लेने का मतलब जब तुम चोथे पर में 75 बरस के बाद सन्यास आसरग में जाओ तो तुमहारा जिबन समाज और राष्ट के परतीः समर्कूथ हो रहा है तुम अपने च्छमता के अनुषार समाज को और राष्ट को जो दे सकते हो हमेशा उस को देने का प्रियत्र करते रहो जब तक तुम उपकते हो तब तक हमें पार्टी से बधेर हुए हैं इसलिए कर लेते हैं बिना पार्टी बादे काम लिए को बुडाते हैं तो चले जाते हैं कोई हर्जा नहीं है आजाने मेने संकोच है क्योंके हमारे गुर्व डाक्टर लुहां हम लोगों को पढ़ाये चें बहुत मार्चिकी बात और आज भी मेरे द्रवोधी भी पाले बंच में कई बार दूराये चेंद और मैं कहना भी चाहूंगा कि डाक्टर लुहां नहीं समाजवादियों को कहा कि विधान मंदल के अंदर आपस में खुब जगरो लरो जगरो नहीं लरो संघर्च करो लेकिन जब विधान मंदल के बाहर आओ तो वहां की बाते बोल जाओ आपस में आपस में मिल करके एक जग बैठो चर्चा करो तुम अपने विरोधी को विरोधी समझो विपक्षी को विरोधी समझो, उनको दुस्मन मत समझो, और तुम्हारा विपक्षी भी कभी संकत में फसे, सबसे पहले तुम उनके उनके क्याकते सेवा में पोंचो, तो आज जो राजनीती के अंदर जो इकत्पा है, आखमून के अंध विरोध है, उसके कारण राष्ट को जो छती हो रह कोई जमात हो, चाहा हो हिंदू के नाम पर जमात हो, मुसलमान के नाम पर जमात हो, इसाय के नाम पर जमात हो, राजनीतिकल के नाम पर जमात हो, लेकिन हर संगठन की क्या हर व्यक्ति को आज ये मान के चलना चाहिए कि भारत के नागरे हमारे विरोधी है, लेकिन हमेरे बात है दुश्मन होना अलग बात है विरोधी है आज विरोधी है कल हमारे साथ हो सकते हैं हम इसा समाजबादी जल में थे जन्संग में हम नहीं थे लेकिन हम ही आज भारते जन्तापाटी में हैं और भारते जन्तापाटी के सबसे परबल पक्षधर हैं तो चलते चलते कहीं जो भी पक्ष में भी है उनके साथ हमारी सहमती बन सकती है और हम उनको दुस्मन मानने तो परदेशी के जैसे मानने से यह देश नहीं चलेगा यह जो नरेद मोदी जी कर रहे हैं तो भारती जनता पार्टी के काज करता हूं के उपर यह सबसे बड़ी जिम्हता है क्योंकि जिसका कप्तान आदेश दे रहा है कि तुमको फलाने चोकी पर जाना है और जो भी सिपाही उस चोकी पर जाने में आना कानी करे इसका मतलग कुछ सिपाही नहीं है वो गद्दार है मब पर इसी मजबूती के साथ करते हैं तो राजनीरती कार्ज करताओं के मन में भी वही निष्ठा और समर्पन होना चाहिए अपने पाटी के नेता कार्ज करम के परती, अपने पाटी के सिधान के परती और अपने पाटी के निर्ने के परती हिए दिरय हमारे मन के अनुकुल नहीं भूzh तो अंपाथी में यह भाएं बैठ हें तो 2050 ड़े यह जो dreamed नहीं चाहिता नहीं होना क्लेगित एक वार जब मिलने ओगया वह गया तो निर हो गया तो कर्म के छेत्र में किसी तरह का अगर हम विचलन करते हैं कोई आचरन करते हैं या बानी से हम बानी से हम कुछ करते हैं कर्म से कुछ करते हैं कि तो यह राजीनीती में जो ऐसे लोग हैं बुच रित्रवाले लोग समाच को भी चाहिए कि अएसे लोगों को पहचान है पजियर किस संद्र में आपोसा है। हम तो जद्रव नहीं है न मेरे सामने कोई व्यक्ति है नो दल है न कुछ नहीं है हम भारतिये जन्ता पाज के स्री नरिज्र-मोद् सकत वह कंडी लए विए एग दिशानिर्देस की बात कर रहा हूं, कि जब मैं करता हूँ, तो केबल अपनी पाज के लिए नहीं कर रहा हूं, मैं पाज करा हूँ, आगर भारतीय जंता पार्टे के आदेस हो रहा कि तुमको नैपाल जाना है तो जाना है सब और अर्जी टीके न्यता ने आदेस दिया इसमको जाकर चलांग लगाना है कोशी में gili सब्वाइशों को चलांग लगाना है जबत जुफ पारि में है मैं संगठन की बात कर रहा हूं संगठन धर्म जब तक जिस पार्टी में है और उस पार्टी का जो आदेश और निर्ने है उस निर्ने का पालन करना ही उस राजनितिक दल के कार्ज करताओं का अपना धर्म है और अगर वो उसका पालन नहीं करता है तो इसका मतलब अपनी धर्म से वो बिचलित हो जाता है यह समाने सिधान्द में कर रहा हूं किसी एक के लिए नहीं और इस कसोथी पार चाहे देश के बुद्री जिली हों विद्वान हों पत्रकार हों समाजी कार्च शेत्र में हों या देश कते कहीं किया हुएं हम उन सबसे निविदन करते हैं कि आप इसी कसोथी पार हर पाती की कार्च कर्च करताओं को जहां कहीं भी है कस नहीं हो सकता है समाज का नेता नहीं हो सकता है क्योंकि जो अपनी ही निर्धारित लक्ष से हट जाए अपने कार्च करम से हट जाए अपनी ही दल और अपने नेता का अदेश नहीं माने कि तो समाज को क्या श्राष्टा दिखा सकता है यह समालने बात Shopify कहा रहा हूँ मेरा कोई इस दल से उस दल से नहीं एक राजनीतिक चरीत्र के बारे में और दुर्ष आप लोगी पत्रकार है तो आप लोग का फिकाम हuum कि अगर कहीं पाटी के कोई पाटी का किसान का कार्जक्रण हो रहा है पाटी ने दिया कि किसान का कर्जक्रण उसमें अगर बोलने वाले कि किसान की समस्या और उसका निदान किसान की समस्या उसका कारण उसका सवधान समस्या का का समस्या का कारण और उसका समध्धान तब आप समझिए कि यह राजनीती में कर्म राजनीती कर्में प्लैक लेता है लेकिन अगर किसान की उपर में बात हो रही है और उस समय वह उस बात को छोड़के दुनिया भरकी बात करता है तो मैं समझता हूं कि आज उन्यताओं को भ अपनी किसान के बारे में है तो किसानों की समस्या क्या है अलग-अलग बस यहीं पराफ करके मैं इसा सो क्यों कुछ कशक है मन में नहीं इसलिए कि मैं पार्टी की किसी पदूर नहीं हूँ यह तो सकती है मुझे पार्टी ने को जिम्मेदारी भी नहीं कि है प के अलावे फडिसे लेकिन-फिर भी मैं पार्टी के लिए संपुल रुपिन से समठपी भाव से काम कर दा हूँ ज़िग इसलिए कहता हूँ कि मेरे जैसे हजार लाखों कार्ट लोग हैं इस वर से जन्ता पारडी है जो मेरी उमर में आने के बाद घर पर बैठे हैं उनके लिए मैं कहता हूं कि जिस तरह मैं पुर्ण रुपें से पाटी के लिए लगा हूं तो आप न भी पदबर हों न भी जिम्मेबारी हों लेकिन जहां कहीं हों वहीं वह अपने अपने तौर पर पाटी के लिए करिये अगर आप उकील है तो आप पाटी के कर्ज करता का मुकदमा आ जाता है नहीं कुछ करते तो उनको सलाह दिए आप अगर सिक्षक हैं नहीं कुछ कर सकते हैं तो पाटी के लोग हैं उनके बच्चे अगर गरीब है कहीं अपने जगर गरीब के बच्चे को ही पर आईये कोई नब कोई पाटी का पाटी के जो का साथी है वह पाटी से कभी राजनीती करने माला कभी सेवानिपृत नहीं होता है पार्टी के शमें उत्रेवास चुप है रहा है रहा है पार्टी जनता पार्टी करने देखने के लिए सिस्तम है सिस्टम तो सिस्टम वाले अपना देख रहे होंगे और सिस्टम वाले ने देखा होगा तो उचित जगह पर उसको पहुंचा देंगे क्योंकि हमारा जो सिस्टम है जिसको आप लोग करते हैं सिसी टीवी तो हमारा हर गाउं में हर गाउं में मेरे पार्टी का सिसी टीवी कौ कुझ चांट करता ऩॉग साथी को पर हो या नहीं हो लेकिन वधियर इस नोर इए ब ex is अपने तोर पर पाटी के संगठन के लोगों को बता देता है यह हमारा कांट उस नैसे दोखा दिया उससे यह धोखा दिया अब पांटी के जानकारी को एकठा करना, और उसका सत्यापन करना, ठील इसको उचिता स्थान पर पहंगा देना, निर्वने लेना उचिता स्थानी काम है। मैंने जो देखा, मुझे तो मुझे उचित जगहाफर मैं बताओंगा, बताओंगा कहाँ, मैं दिल्ली मेराता हूँ तो जैक मी नधाजी को बता जूँगा, यभी असन्तोजी को बता जूगा, लेकिन मुझे को चोड़ाहापर कहेंगे कि आप बताएए तो सो में बताओंग कि यही मेरा अनुशासन है हमको उचित जगह पर उचित रूसे अपनी बात को बता देना है निर्णे करना उनका काम है और समाज इने देखा है, तो मैं पढातना करूँगा आप लोगों के मात्त की, मेरी वोड़ से, आप समाज से, समाज को मेरी होड़ से, हाँज जोड़ के पढातना कर दीजे, कर बस पढातना, कि आप सब ही इस देश के CCTV कैमरा हैं महाभारत के बरबरीक हैं आप संपूर महाभारत के जुद्ध को देख रहे हैं और देख करके के बन मौन मत रहिए औसर आने पर आप भी सचेत और सतर्क होकर के ऐसे लोगों को अपने अपने तोर पर दंडित करने का प्रियास करिए आपकी नजन में अगर किसी पाटी का काट करता पाटी के साथ विस्वाजगात किया है तो मैं समझता हूं कि वो पाटी के साथ नहीं विस्वाजगात किया है वो समाज के साथ विस्वाजगात किया है वो रास्ट के साथ विस्वाजगात किया है आज अगर किसी कारण के की कुरशी मिल जाये तो राष को धुका दे सकता है तो जो का में कहा बत हुआ जो एक घ्रा के चोड़ तहने हीरा के चोड़ तो जो आदमी जो आदमी खीरा खीरा चोडी करते पकड़ा देया उस आदमी को हाथ में अगर हीरा दे दिया जाए तो चोडी नहीं करेगा वो लुट लेगा तो ऐसे ऐसे लोग समाज में किसी भी पद के लाइफ योगे नहीं है यह हमारा भागवा के अस्थापना दिवस्का दूर काजकरम है कि वह आप लोग उनको बुलाए थे कहां तुमार नहीं सवाल है ले आओगा यहां इन्हां पर्चाथ चुनाओं में जो पर्चाथी की हार हुई है एंडिये तो अब उन्होंने कहा ना वितर घात के कारण हा रुई है तो भीतर घात कहां हुआ कैसे हुआ किस ने क्या किस कार निकीश कुमार को और सिरीमान भाकिर जन्तापार्टी को जैसबाल जी को अभीफु भाई हमारे जो संगठत प्रभारी है वहां जाकर के बताना चाहिए आपको अगर पेट में दर्ग है तो मधवनी के पेट माले अस्पताल में डाक्टर इसके मिशला है ना उनके यहां ज राधो चोड़ा है पर कुण सुधा का काउंटर वड़ा कोई बाच जगा तो जहां उचित जगा और मैंने कहा ना भाग्त्पार का सिस्टेम अव्तीजगा कर भीतर्गात हुआ है किसी ने किया क्यों किया यह सारी बात को मैं अगर उन्होंने कहा है तो मैं कूंगा उनको कि उनके दल्गेव जंटा दल्युक प्रधान नितिस कुमार जी हैं उनके पर देश के यहां अध्यक्ष खुश्वः जी है राश्ती आध्यक्ष नलंकुमार जी उनको जाके पताएं और यह हमारे संगठन के गठ बंदल तो मिद्वार थेंदिए के तो उस ऐसे कहना हो तो हमारे तो भाद्वार के संगठन के परधान हैं मिन अध्यक्ष जैसमाल जी उन्तुना आजिनों आध्यों को जाकर बताएद है जैसमालम सिका जैसमाल जुभाद सुझे अने, जवाद जी से कुन ज्जाएप पर राखी में डाऊन एक बात किये नहीं, जैस्पाल जी नहीं उन्हों को क्या कहा वो तो जानी जैस्पाल जी आ जाने वो बोलू आपको ओबर भर में कनियावर की बतियले, इतासे हूं जटो रहा पर कहिं है, इतासे उची थोई तो जाने जैस्पाल जी जाने वो आप हमारी यूट्यूब चैनल हिंदुस्तानी मीडिया को सब्सक्राइब करें अगर आप फीस्बूक पे हैं तो हमारे पीज को लाइक करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है